अगर बेक आई मोड़ दर्मेन सर्व डिये अच्छी डॉक्री नगर देली बिटा आज हम लोग एम पी एम का फूल फॉर्म जानेंगे ओक लोग क्या होता वो जानेंगे बहुत रिक्वार्मेंट है बहुत सारे बच्छों ने पूछा कि सरें पी एम ओक लॉक अंगरेजी ब बोलो लीखो पहो सोचो कुछ भी करो एम पीम से आज आपसे कोश्चन में डाउट नहीं होगा एक बार यूपी एस ली कोशन पूछ दिया था एम पीम से ओक लॉक से बच्छे कंफूज कर जाते हैं आज देखते हैं फुरापड हम लोग एके करके क्या अखिर एम और यहा और यहां जा एक बार्ट मरे साथ आप बस देखो अंग्रीशी बोलने में कहा उज़ हो राइटिंग में कहा और हर चीज में कहा उज़ था कैसे कोश्चन पुछे जाएंगे आपे को मेरे साथ बखो एम पीम और ओक लॉक सबसे पहले बात करें आप अएम का अराम से एक प हैं तो इसका फूल फॉर्म हो गया अब एम इस आप कि ए एक चीज है थ DIRECTOR आपक भी फॉर्न दै टैन्ग एक लेक्ष यूर्ट है इसका मतलब होता है waktu गो फॉर बिफोर नून का मतलब क्या सर दो पहर से पहले इसका मतलब कि इसको तुम सुबह कह सकते हो इसको तुम सुबह कह सकते हो इसका प्रयोग कहीं भी कर सकते हो यानि इसका यूज इसका यूज कहीं भी कर सकते हो, कहीं भी कर सकते हो, किसी भी टेंस में कर सकते हो, अब मैं तुम्हें दस बिस एक्जामपल देता हूँ, पहले मैं सिखा रहा हूँ एम, फिर पी एम, फिर ओक लोग, तो एम कहीं भी कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, जो हम मान निकरें, बोल सूबर गर कहान लगाएंगा सर देख लो कहां प्रयोग करेंगे रात के रात के कितने में से बारह बजह बजह से सो नात के बारह बज़े से girls की लेवन 59 और रात के बार है से दिनोके 11 भाष्यकार 60 मीनिट तक उन्सर्ट मिनिट उन्न सथ सेकंड तक क्या लगा देना एम का प्रियुग जैसे तुम्हें मोलना हो तुमने तरह बोल दिया फॉर फिप्टीन एम इसका उता सुभा के सबाफ चार बजे यह वाथ हो किया अब संटेंस में सर इसमें आ गया तो रात के बार अब सुले के दिन के 1159 तक क्या लिखोगे एम यानि इन सब के लिए क्या परोग करोगे एम यहां बारा बजने के बाद 1159 तक अब संटेंस मना क क्यों करो जैसे हमने कहा कि वह कि ही वील कम वहाएगा कि बजाएगा सुरह चार बजायेगा तो ही विल गां एट फ५ॉर अ.उन अ.इस वहां इस सुभात चार अगा ही वील कम हमने कहा शी विलकाम एट नाइन एम वो सुबह के नौ बजी आएगा तो जो मन करो आप में जी बोलो I will meet you at 4 o'clock I will meet you at 4 a.m. I will meet you at 9 a.m. I will meet you at 8 a.m. He will come here at 5 a.m. So whatever comes to your mind a.m. का मतलब बटा शुबह यानि कि यह सुबह आएगा नौ बजी सुबह आएगा चावे सुबह आएगा तो इसके लिए क्या प्रोकर होगा एम का बोलो कोई डाउट नहीं ना आगे बढ़ो तहां हमने एम कंप्लिट किया अब बात करते हम पी एम का एक मेरीडियम या फिर कह सकते हो पोस्ट मेरीडियन या तो पोस्ट मेरीडियम को यह मेरीडियन को एक ही चीज है अप्चली कुछ बचों ने कहां मेरीडियम बोले की मेरीडियन बोले तो जो मन करता है बोलो ना गलत नहीं हुआ कुछ भी सेकंद देखो को और से यहां आमने क इसका मतलब को होता है तो hoje मतलब भामर्ड उसटेल क्या होता है अफटर नून इक आफटर का मतलब हुआ दो की सुर्फ के बाद अब दो फर के बात कि ऊद्टा य। भाई तो ध्यान जाए तो दिन के बार रह बजे से रात के लिए फिटिए लाए तो क्या बोलोगे? पी एम इसके लिए क्या प्रिफ्टारोगे? पी एम अगर तुने कहा कि नाइण पी एम में मिलूगा मतल सब्सक्राइब नौजए तुमने कहा फोर पीम मिलूंगा तो साम के चार बजे तुमने कहा वन पीम मिलूंगा तो दो पहर के एक बजे अगर मान लो तुमने कहा फोर एम मिलूंगा तो सुबा के पीम बोला तो साम के इसका मतलब कि इसका मतलब होता है शाम एम का मतलब सूबह पी-म का मतलब सौम यहां तक बोल भी टासम में आ गया एक्जामपल दो चार कर लेते हैं जैसे मैं तुम से कल साम में मिलूँगा तो कहा सकते हैं I will meet you साम में किते मिलूँगा पांच बज़ मिलूँगा तो I will meet you at 5 p.m. tomorrow ठीक बटा तू मेरे पास अगले महिने चार बज़े आओगे तो you will come to me at 4 p.m. next month ठीक है तो हमने कहा you will come to me at 4 p.m. मतलब साम में मिलोगी बटा तूम हमसे तो साम का मतलब p.m. और सुबा का मतलब a.m. लेकिन ध्या रखना किते बज़ तक किते बज़ तक ठीक है यहां को सुब देख लिया यहां पर जितने कि जाना बोलो मालो तुमला 9 p.m. I will meet you at 9 p.m. I will meet you at 8 a.m. He will come here at 4 p.m. 3 p.m. 5 p.m. जो बोलोगे उसका अप्रवार आम साब कर सते हो आपको अगर सिस्टमेटिक वीडियो पढ़ना है ना एक चाहतो कि बेसिक से डवांस पढ़ ले ना तो दिल ली आजाओ और एक अराम से सिस्टमेटिक बेच करते हैं जीरो से डवांस तक नमबर डू अगर आप चाहतो कि दिल नहीं आ सकते घर बैठे पढ़ना चाहते हो ताप अपने मोवाईल में गूगल में सच करो दिएसलिंग्विज डॉट कॉम और एक सिस्टमेटिक क्लास ले लो बेसिक से एडवांस क्लास कुछ भी नहीं आता है आप सीखोगे आप भीतर कर सकते हो इस पिकिंग करना चाहतो इसके थू करो राइटिंग करना चाहतो इस क्लॉक का मतलब हुआ एक एक और टींटू क्लोक या फिर कह सकते ह हैं कि और क्कॉर्डिंग टु आर एक आदिंग टूर एन आपर एक पॉर्डिंग तूर इसका मतलब शुबह सामने होता सुबह या साम नहीं होता इसका मतलब होता है घरी कि तुम जित्ते बजे बोलो इस सो करेगा आवर को आवर का मतलब हुआ इक्जैक्ट टाइम इक्जैक्ट टाइम का मतलब हुआ कि ए घंटे को सो करेगा टेन आवर तुआ यानि आपको बोलना हो 4 O'clock तो बोलो बैटा 4 O'clock एनि 4 बजे कितने बजे 4 बजे अब मैं संटेंस दे रहा हूँ पले समझना इसो को और से एनि O'clock का मतलब हुआ exact time हमने कहा कि I will meet you समझना को और से I will meet you at 4 PM इसका मतलब हुआ साम हमने कहा 4 AM इसका मतलब हुआ सूभा अब हम बोले कि I will meet you at 4 O'clock राइट अन्तर समझे I will meet you at 4 O'clock अब हमने कहा कि मैं तुम से साम में मिलूँगा 4 बजे 4 PM सुआ मिलूँगा 4 AM आब मिलूँगा 4 बजे मिलूँगा अब कौन सा 4 बजे तो इसका मतलब हुआ तो जब अगला 4 बजे का तभी तुम से मिलूँगा यह अगला 4 सूभा भी हो सकता है साम भी हो सकता है तुम कभ बोल रहा हो यह हो सकता है I will meet you at 4 O'clock मतलब शार्प 4 बजे यह सूभा साम मतलब नहीं है अगर सूभा साम बोलना है तो एम पीम का प्रयों करें या फिर इन दा मॉर्णिं का प्रयों करें I will meet you at 4 O'clock in the morning I will meet you at 4 O'clock in the evening सुभा बोलना है तो इन दा मॉर्णिंग साम बोलना है तो इन दा इविनिंग तो ओक लॉक का मतलब हुआ अकॉर्दिन टू क्लॉक अब यह और देखते हैं एजांपल करकर करकर के यहां पर बेटा बेसिक से सिखना है बेसिक से एडवांस तो हमने बात करा कि यहां पर संदिश दिखना हमने एजांपल दिया कि I will meet you I will meet you at 4.30 4.30 PM राइट है हमने करा 4.30 AM राइट है अब यहां पर कहना है मेरा कि I will meet you एग्जांब यह पुछा गया है I will meet you at 4.30 o'clock अब बताना बच्चे कि 4.30 o'clock बोलो according to hour है नहीं न यह 4.30 variable है यह time क्या vary कर गया यह hour नहीं घंटा नहीं हम लोग को hour प्रयोग कर रहे है चार बजे, दो बजे, तीन बजे, एक बजे तो एग्जांबल तुम्हारा गलत हो जाएगा तो I will meet you at 4.30 o'clock नहीं कह सकते हैं एम पीम तो कह सकते हैं लेकिन 4.30 o'clock नहीं ही से कह सकते हैं क्यूं? क्योंकि यह hour नहीं है hour जहां बोलना होगा वहीं पी o'clock आएगा o'clock मतलब शार्प एक्जांब में कही बार पूछा है इसको आप बिल्कूल identify कर ले बहुत तरीके से एक्जांपल और देखो हमने मालो कहा कि वह साहे 4 बजे आएगा हमने कहा he will come here he will come here और देखो साफ लिक रहा हूँ he will come here at वहाँ मेरे पास आएगा he will come at हमने हाँ पुला चाहते है साहे 4 बजे आएगा तो 4 30 o'clock हमने कहा 5 30 o'clock 6 5 15 o'clock इवटा सब गलत हो जागा कि o'clock का प्रयोग o'clock का प्रयोग आप किसी वरियाबल टाइम के साथ नहीं कर सकते आप चाहे तो एम लगा सकते हैं आप चाहे तो प्रयोग का प्रयोग का प्रयोग करना गलत होगा पैटा इसको आपको ध्यान के जोते बच्चे तभी आप सिक पाओगे तो he will come here at 4 o'clock he will come here at 5 o'clock आप प्रयोग जो मर्जी हो इसका उज़ करो I will come here at 4 o'clock 5 o'clock 6 o'clock 7 o'clock 8 o'clock अभी हाँ पर o'clock आप लिख सकते हो ठीक है o'clock बच्चे तो I will he will come here at 4 o'clock he will come here at 5 o'clock he will come here 7 o'clock अभी o'clock का मतलब हुआ according to our according to clock तो यहाँ पर o'clock आपको समझ में आ रहा होगा उन बच्चों को बताईए जिनके आप सकता है उन बच्चों बसेर कीजिए जिनको o'clock a.m. p.m. यहाँ से एक नमर एक क्वेशन आपके एकजाम में पुछे आते हैं UPSC, ASC, CPO सारी एकजाम में तो इसको कभर करके और सारे भारत में एक पर फिर से इसको दिखाईए और हर बच्चे को ज्ञान मिलना चाहिए एम का, पी एम का, ओक लॉक का थैंक्यू बेर मच्च फिर से मिलते हम लोग आगले वीडियो में थैंक्स थैंक्स झाल झाल